नमस्कार दोस्तों, गुरु का राशि परिवर्तन होने जा रहा है वृषभ राशि में 2 मई 2024 को। उसी प्रकार आपके राशि का जो राजयोग कारक ग्रह है मंगल, जो कि अब आपके भाग्य भाव में भ्रमण कर रहा है, इसके जो प्रभाव परिणाम है वो किस प्रकार के होंगे। उसी प्रकार पिछला जो साल गुजरा उसके तुलना में गुरु का जो राशि परिवर्तन है उसके जो प्रभाव है वो आने वाले साल में किस प्रकार से होंगे। उसी प्रकार मई में आपकी जो राशि है उसको मिलने वाले जो परिणाम है वो किस प्रकार के होंगे, सभी के बारे में डिटेल में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम चर्चा करेंगे कि गुरु का जो राशि परिवर्तन है वो आपके राशि के लिए किस प्रकार से परिणाम जो है वो लाने वाला है। सबसे पहले और महत्वपूर्ण बात, गुरु जो ग्रह है वो आपके राशि के लिए सबसे महत्वपूर्ण ग्रह कहलाता है, क्योंकि ये आपका भाग्येश है, उसी प्रकार आपका षष्ठेश भी है। अब ये जो गुरु है ये गुरु आपके दशम भाव में भ्रमण कर रहा था, तो पिछला करीबन जो साल था, मतलब इस महीने से लेकर पिछला करीबन एक साल था, उसमें आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड थोड़े स्ट्रेस आपने देखे होंगे, खास करके मेंटल स्ट्रेस जिसे हम कहते हैं, मानसिक तनाव में आपने काफ़ी देखा होगा। उसी प्रकार घर के जो स्ट्रेस थे वो भी काफ़ी ज़्यादा आपने अनुभव किए होंगे। लेकिन अब जो बात है वो पूरी तरह से बदलने वाली है। गुरु अब जो कि है आपके लाभ भाव में भ्रमण करने जा रहा है। उसका सबसे पहला और महत्वपूर्ण जो बात है जो कि आप में नजर आएगी, आपके आपका जो फाइनेंशियल स्टेटस है उसके बारे में तो डिटेल में चर्चा करेंगे। और सबसे महत्वपूर्ण बात, जो गुरु आपके भाग्य भाव में भ्रमण करेगा वो आप में कॉन्फिडेंस लेके आएगा। आपका जो कॉन्फिडेंस है वो काफी अच्छा देखा जाएगा। अब तक आपने देखा होगा कि आपने प्रयत्न तो बहुत किए थे, एफर्ट भी काफी लिए थे, लेकिन बात जैसा आप चाहते हो उस तरह से नहीं हो रही थी, उसके जो रिजल्ट्स हैं वो जैसा आप चाहते हो उस प्रकार से नहीं मिल रहे थे। लेकिन अब जैसे गुरु आपके लाभ भाव में भ्रमण करेगा तो सबसे महत्वपूर्ण बात आपका कॉन्फिडेंस आया हो जाएगा। उसी प्रकार जीवन के प्रति आपकी जो दृष्टि है वो भी काफी सकारात्मक देखी जाएगी। तो गुरु का जो भ्रमण है वो आपके लिए बहुत ही ज्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। सबसे पहले हम चर्चा करेंगे कि मई के महीने में आपका जो स्वास्थ्य है, शारीरिक या फिर मानसिक, वो किस प्रकार का होगा। जैसे कि आपके राशि का जो षष्ठेश है गुरु, जो कि आपके लाभ भाव में भ्रमण करने जा रहा है दो तारीख के बाद, तो दो मई से लेकर करीब दो मई 2024 से लेकर चौदह मई 2025 तक का ये जो गुरु है वो आपके लाभ भाव में भ्रमण करेगा। मान के चलिए कि ये जो संपूर्ण साल है वो आपके लिए काफी ज्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। तो ये जो गुरु है वो आपके लिए महत्वपूर्ण होगा। उसी प्रकार जो षष्ठेश आपका जो अष्टमेश है शनि, वो अष्टम भाव में ही भ्रमण कर रहा है। तो कुल मिला के देखा जाए या फिर मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो स्वास्थ्य के बारे में किसी भी प्रकार के प्रॉब्लम, कॉम्प्लिकेशन या फिर किसी भी प्रकार की दुविधा आप में देखी नहीं जाएगी। आपका जो कॉन्फिडेंस है वो काफी अच्छा देखा जाएगा। अब हम चर्चा करेंगे आपका जो फाइनेंशियल स्टेटस है वो किस प्रकार का होगा। तो फाइनेंशियली अगर देखा जाए तो आपके राशि का जो धनेश है रवि, जो कि आपके दशम भाव में भ्रमण कर रहा है और दिनांक पंद्रह तारीख के बाद यह आपके भाग्य आपके लाभ भाव में भ्रमण करेगा। उसी प्रकार आपके राशि का जो पंचमेश है मंगल, मंगल जो ग्रह है वो आपके राशि के लिए सबसे महत्वपूर्ण ग्रह कहलाता है, क्योंकि ये आपका पंचमेश भी है और आपका दशमेश भी है। तो ये जो मंगल है इसे राजयोग कारक ग्रह भी कहते हैं। अब ये जो मंगल है आपके भाग्य भाव में भ्रमण कर रहा है, जो कि बहुत ही अच्छी, बहुत ही महत्वपूर्ण बात होगी। अब ये जो मंगल है पूरे जो महीना है मई का, उसमें आपके भाग्य भाव में ही भ्रमण कर रहा है। तो कुल मिला के देखा जाए तो खास करके अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो आपके लिए भाग्य का जो साथ है वो बहुत ही अच्छा देखा जाएगा। मतलब जो भी आप इन्वेस्ट करोगे लॉन्ग टर्म में या फिर शॉर्ट टर्म में, उसके जो रिटर्न्स है वो आपके लिए बहुत ही अच्छे मिलते हुए नजर आएंगे। उसी प्रकार जो भी आप इन्वेस्ट कर रहे हो, मतलब आपका जो धनेश है वो भी आपके लाभ भाव में भ्रमण करेगा, तो आपकी जो आय है, मतलब हर दिन की या फिर हर महीने की जो आय है, इनकम है, उसमें भी काफ़ी अच्छा इजाफा देखा जाएगा। कुल मिला के देखा जाए या फिर मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो जो संपूर्ण महीना है वह आपके लिए अब पैसे के मामले में किसी भी प्रकार के प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन देख के नहीं आएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, आपकी जो इनकम है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी, बहुत ही अच्छी देखी देखी जाएगी। भाग्य का साथ भी आपको काफ़ी अच्छा मिलता हुआ नजर आएगा। आप एक बात तो हो, हो सकती है कि आप जो भी इनकम कर रहे हो उसमें किस तरह से इजाफा किया जाए, इससे रिलेटेड आप बहुत ज़्यादा एफर्ट लोगे और वो एफर्ट सक्सेसफुल होते हुए भी नजर आएंगे। तो पैसे के मामले में बिल्कुल भी चिंता ना करें। अब हम चर्चा करेंगे गृह सुख या फिर फैमिली हैप्पीनेस के मामले में। तो आपके राशि का जो चतुर्थेश है शुक्र, जो कि आपके दशम भाव में भ्रमण कर रहा है और दिनांक 20 तारीख के बाद यह जो शुक्र है वो आपके लाभ भाव में भ्रमण करेगा स्वयं के राशि में। बहुत ही अच्छी बात है। घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी जो इंटरेक्शन है वो काफ़ी अच्छी देखी, देखी जाएगी। किसी भी प्रकार के प्रॉब्लम देखे नहीं जाएंगे। आपके घर में कोई नई आप वस्तु जो है वो भी ले सकते हैं। जो व्यक्ति नया घर लेना चाहते हैं या फिर घर में कुछ रिनोवेट करना चाहते हैं, उनके लिए ये जो संपूर्ण महीना है वो बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। उसी प्रकार आपके जो भाई बहन हैं उनके साथ भी आपकी जो इंटरेक्शन है वो काफ़ी अच्छी देखी जा सकती है। इस महीने में आप कुछ नया शुरुआत कर सकते हो या फिर कोई नई शुरुआत हो सकती है, नई बिगिनिंग हो सकती है, जो कि आपके आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेट हो सकती है और उसमें सक्सेस होने की संभावना भी काफ़ी अच्छी दिखाई दे रही है। अब हम चर्चा करेंगे कि आपका जो लव लाइफ है या फिर रिलेशनशिप है उसके मामले में। तो रिलेशनशिप के मामले में बिल्कुल भी चिंता ना करें। आपका जो पंचमेश है मंगल, जो कि आपके भाग्य भाव में भ्रमण कर रहा है, उसी प्रकार जो गुरु आपके लाभ भाव में भ्रमण करने जा रहा है उसकी सप्तम दृष्टि आपके पंचम भाव पर आने वाली है। तो अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उनके साथ जो रिलेशनशिप है वो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ चलती हुई नजर आएगी। और यदि आप नई रिलेशनशिप बनाना चाहते हो तो भी ये जो समय है वो बहुत ही अच्छा देखा जाएगा। खास करके कर्क राशि के जो व्यक्ति है वो नए रिलेशनशिप में भी आ सकते हैं मई के महीने में, जो कि काफ़ी अच्छी बात होगी। और आपका जो माइंडसेट है वो काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। पिछले करीबन एक आध साल से अगर देखें, जो बातें हैं जैसा आप चाहते थे उससे उस प्रकार बिल्कुल भी नहीं होते हो रहे थे, स्ट्रेस टेंशन थोड़ा ज़्यादा देखा जा रहा था। लेकिन अब जैसे ये गुरु आपके लाभ भाव में भ्रमण करेगा तो इस लिहाज से अगर देखा जाए तो जो, जो रिलेशनशिप की बात है वो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ देखी जाएगी। उसी प्रकार जो गर्भवती महिला है या फिर जो कपल गर्भ के बारे में या फिर संतान के बारे में सोच रहे हैं, उनके लिए ये संपूर्ण जो साल है वो बहुत ही अच्छा, बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। तो उन लोगों के लिए भी ये जो साल है काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। उसी प्रकार जो विद्यार्थी वर्ग है उनके लिए भी ये जो संपूर्ण साल है वो काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। उसी प्रकार जो व्यक्ति या फिर जो एक्टर जिसे हम कहते हैं, समाज के सामने अपनी कुछ बातें रखना चाहते हैं या फिर फेमस होना चाहते हैं, उनके लिए भी ये जो संपूर्ण साल या फिर खास करके ये जो महीना है वो बहुत ही अच्छा और शुभ साबित होगा। इस महीने में आपको भाग्य का साथ बहुत ही अच्छा मिलता हुआ नजर आएगा। जो भी काम आप हाथ में लोगे उसमें लक आपके साथ होगा। इसके बाद हम चर्चा करेंगे विवाह सुख के मामले में कि आपका जो वैवाहिक जीवन है वो किस प्रकार का होगा। जैसे कि आपके राशि का जो सप्तमेश है वो अष्टम भाव में है, लेकिन स्वयं के राशि में भ्रमण कर रहा है। उसी प्रकार गुरु की जो नवम दृष्टि है वो भी आपके सप्तम भाव पर आ रही है। तो अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी जो इंटरेक्शन है वो बहुत ही अच्छी देखी जाएगी, किसी भी प्रकार के प्रॉब्लम देखे नहीं जाएंगे। उसी प्रकार जो व्यक्ति या फिर जो कपल या फिर व्यक्ति विवाह करना चाहते हैं उनके लिए ये जो संपूर्ण साल है वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। एंगेजमेंट होना, जैसा आप चाहते हो, हो उस प्रकार से रिश्ते आना या फिर प्रत्यक्ष रूप में विवाह होना, इस प्रकार के अनुभव आप ले सकते हो। इसके बाद हम चर्चा करेंगे आपका जो कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड, ठीक कि आपके राशि का जो कर्मेश है मंगल, जो कि आपके भाग्य भाव में भ्रमण कर रहा है, आपके कर्म भाव में रवि गुरु शुक्र का भी भ्रमण होने जा रहा है। रवि जो कि पंद्रह तारीख के बाद आपके लाभ भाव में भ्रमण करेगा, गुरु दो तारीख के बाद आपके लाभ भाव में, उसी प्रकार जो शुक्र है वो बीस तारीख के बाद आपके लाभ भाव में भ्रमण करेगा और आपके दशम भाव में हर्षल और बुध भी आ रहा है। बहुत ही अच्छी बात है। पहले सबसे महत्वपूर्ण बात, आप बहुत ज़्यादा एक्टिव नजर आओगे। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे related multiple sources of income की जो अपॉर्चुनिटी है वो आपको आ सकती है। कुछ नया आप करोगे उसमें आपको अच्छे रिजल्ट्स भी आएंगे, भाग्य का साथ भी काफ़ी अच्छा मिलता हुआ नजर आएगा, लाभ भी आपको बहुत ही अच्छे मिलेंगे। मतलब जो भी काम करोगे उसके जो रिटर्न्स है, उसके जो रिजल्ट्स है वो आपको आपको जल्दी जल्दी में आ जाएंगे। इस वजह से जो कॉन्फिडेंस है वो आप में काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। बिल्कुल भी ये जो संपूर्ण महीना है वो आपके लिए पिछले करीबन आठ नौ महीने से बिल्कुल भी अलग होगा और जिसमें काफ़ी अच्छे सक्सेस रेट आप देख सकते हो देख सकते हो। तो जो भी काम आप करना चाहते हो, जो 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 भी आपने सोचा है, शेड्यूल किया है, इस महीने में ज़रूर शुरुआत करी कीजिए। उसके जो रिजल्ट्स है वो काफ़ी अच्छे मिलते हुए नजर आएंगे। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड आप बहुत ज़्यादा एक्टिव नजर आएंगे। नया कुछ करोगे जो कि आपके लिए समाधान कारक होगा या फिर उसमें आप सक्सेसफुल होने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। आपके जो मित्र परिवार है उनसे भी आपको काफ़ी अच्छी मदद मिल सकती है। आपके जो भाई बहन है उनके साथ भी आपकी जो रिलेशनशिप है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार कुछ नई इन्वेस्टमेंट भी इस महीने में होने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। तो अब हम चर्चा करेंगे कि आप जो ग्रह योग है उसके जो परिणाम है वो आपको किस प्रकार से मिल सकते हैं। जैसे कि दिनांक तेरह तारीख को रवि और हर्षल की युति होने जा रही है आपके दशम भाव में। अब ये जो रवि हर्षल की युति आपके दशम भाव में होने जा रही है तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र वहां पर के जो जो लोग हैं या फिर सहकर्मी है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर टकराव हो सकती है। उसी प्रकार आप कुछ नया करोगे जो कि फ्यूचर के लिए, भविष्य के लिए आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसी प्रकार यहाँ पर सिर्फ एक बात मैं कहना चाहूंगा कि जो खर्चे हैं उस पर थोड़ा सा नियंत्रण रखना आवश्यक होगा। इसी प्रकार दिनांक 18 तारीख को रवि और गुरु की युति होने जा रही है। उसी प्रकार शुक्र और हर्षल की भी युति होने जा रही है आपके दशम भाव में। अभी जो रवि गुरु की युति आपके लाभ भाव में होने जा रही है बहुत ही ज्यादा शुभ फलदायी साबित होगी। जो भी आपके मन में इच्छा है, जो भी आकांक्षाएं है, वो इन दिनों में पूरे होने की या फिर उससे रिलेटेड कुछ बेटर हैपनिंग होने की संभावना बहुत ही अच्छी बन रही है। उदाहरण के तौर पर अगर आप विवाह करना चाहते हैं तो उससे रिलेटेड कुछ अच्छी बेटर हैपनिंग हो सकती है। अगर आप जॉब के जॉब सीकर हो, जॉब जॉब के बारे में सोच रहे हो, बिजनेस के बारे में सोच रहे हो, तो उसके रिलेटेड भी कुछ अच्छे अपॉर्चुनिटी इन दिनों में आने की संभावना बहुत ही अच्छी बन रही है। कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी होगा, कुछ अच्छी इन्वेस्टमेंट भी होगी। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो रवि गुरु की युति आपके लाभ भाव में बहुत ही ज्यादा शुभ फलदायी साबित होगी। शुक्र हर्षल की जो युति है आपके दशम भाव में, तो जहां पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहां पर की जो महिला सदस्य रहेंगे या फिर महिला कर्मचारी होंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर टकराव हो सकती है। बस आपको इसी के ऊपर थोड़ा ध्यान देना होगा। इसी प्रकार दिनांक 20 तारीख को मंगल और राहु की युति आपके भाग्य भाव में होने जा रही है। तो 20 जो तारीख है थोड़ा सा ध्यान रखिए, इन दिनों में किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना, आपके जो अंदाज है वो चूक सकते हैं। हालांकि 20 तारीख के इर्द गिर्द आपका घूमना फिरना ज्यादा हो सकता है और खास करके यदि आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय या फिर इन्वेस्टमेंट या फिर रिस्क बिल्कुल भी नहीं लेना। इसी प्रकार दिनांक 31 तारीख को बुध और हर्षल की युति भी होने जा रही है। अब ये जो बुध हर्षल की युति आपके दशम भाव में होने जा रही है, तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड डॉक्यूमेंटेशन की वाली बातें बिल्कुल भी नहीं करना। उसी प्रकार कार्य क्षेत्र से रिलेटेड अगर आपको घूमना फिरना होता है तो सेहत के बारे में थोड़ा ध्यान देना होगा। कुल मिला के देखा जाए या फिर मोटे तौर पर यदि देखा जाए तो ये जो संपूर्ण महीना है वो आपके लिए गेम चेंजर साबित हो सकता है। मतलब अगर आप तुलना करते हो पिछले सात आठ महीने से, तो यह जो महीना है मतलब मई 2024 का जो महीना है वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। खास करके हर एक मकाम पर, मतलब पैसे के मामले में, विवाह सुख के मामले में, रिलेशनशिप के मामले में, घर का जो माहौल है वो भी काफ़ी अच्छा होगा। सबसे महत्वपूर्ण बात, आपका जो कॉन्फिडेंस है वो काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। इस महीने के 10 तारीख को अक्षय तृतीया का मुहूर्त है जो कि बहुत ही अच्छा शुभ फलदायी माना जाता है। मतलब साल भर के जो साढ़े तीन मुहूर्त सबसे महत्वपूर्ण शुभ फलदायी माने जाते हैं उसमें अक्षय तृतीया का एक मुहूर्त भी आता है। अब इस मुहूर्त में या आपको किसी भी प्रकार के जो महत्वपूर्ण जो महंगी ज्वेलरी वगैरह अगर आप करते खरीदी करते हो, महत्वपूर्ण इन्वेस्टमेंट वगैरह करते हो, या फिर कोई भी वस्तु अगर आप अगर आप खरीदी करते हो तो वो उसका आप उपभोग ले पाओगे। या फिर इन्वेस्टमेंट करते हो तो इन्वेस्टमेंट जो है वो काफ़ी अच्छी तरीके से दुगनी हो सकते हैं, तिगनी हो सकते हैं, मतलब आपको काफ़ी उसका मुनाफा हो सकता है। तो कुल मिला के देखा जाए तो ये जो संपूर्ण दिन है मतलब अक्षय तृतीया का, इसमें आप अच्छी खरीदारी कर सकते हो, उसके जो रिटर्न्स है वो काफ़ी अच्छे मिल सकते हैं। अब यहाँ पर एक मैं टिप आपको देना चाहूँगा, ज़रूर उस पर आप काम काम कीजिए या फिर ज़रूर वो ट्राई कीजिए, आपके उसके अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। खास करके जो पर्स होती है, मतलब पुरुषों के बारे में जो वॉलेट होता है, जो पॉकेट होता है, या फिर स्त्री वर्ग के वाले मामले में जो पर्स होता है, वो जो पर्स या फिर वॉलेट इस दिन में मतलब अक्षय तृतीया को ज़रूर खरीदी करें और उसके जो रिजल्ट्स है वो आपको देखना देखने मिलेंगे। जैसे कि इसमें आय विषयक जो खर्चे हैं वो आपके काफ़ी कम होंगे और आय जो है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। ज़रूर ये जो टिप है उसे फॉलो कीजिए, ज़्यादा महंगी नहीं है, आप खरीदी कर सकते हो और उसके जो प्रमाण या फिर अनुभव है वो भी आप ले सकते हो। उसी प्रकार इस महीने की जो अमावस है वो मेष राशि में है, दिनांक आठ तारीख को और तेईस तारीख को बुद्धि पूर्णिमा है। अमावस और पूर्णिमा के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय, कमिटमेंट, प्रोमिसेस बिल्कुल भी नहीं करना, विवादों में बिल्कुल भी नहीं जाना, किसी भी प्रकार की रिस्क नहीं लेना। अगर लेते हो तो आपकी जो रिस्क है वो चूकने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। कुल मिला के देखा जाए तो फिर से मैं कहना चाहूँगा तो ये जो संपूर्ण महीना है कर्क राशि के लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। आपके इस पर विचार क्या है, आपके अनुभव क्या है, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।